नमस्कार। मेरा नाम है श्रीपद पंढरीनाथ माने। मैं सतारा से हूँ, सतारा महाराष्ट्र, जहाँ से अपने कंपनी का हेड ऑफिस है, वहीं से हूँ मैं। और तो हम लोग आज की मीटिंग शुरुआत करते हैं हम लोग। ओके, तो आज की मीटिंग हम शुरुआत करते हैं। जैसे कि मैंने बोला, मेरा नाम श्रीपद पंढरीनाथ माने है, सतारा जिले से हूँ, जहाँ से अपना हेड ऑफिस है। और <clears throat> दोस्तों, आज का जो सेशन है, सेशन का नाम है सेवन StarDhanwantari. कि दोस्तों, Dhanwantari जैसे है ना, बहुत सारे लोगों को पता है कि सेवन स्टार में बदल गई है, कैसे वो सेवन स्टार बन गई है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और बहुत सारे अलग-अलग प्रोडक्ट्स के बारे में हम लोग, जो Dhanwantari के प्रोडक्ट्स है उसके बारे में, जो नए लोग हैं उनके लिए नया रहेगा और जो पुराने लोग हैं उनके लिए तो मतलब ये अलग तरीके से ये, ये जानकारी रहेगी। तो दोस्तों, मैं स्क्रीन शेयरिंग के साथ, स्क्रीन शेयरिंग के साथ इस सेशन को मैं शुरुआत करता हूं। तो दोस्तों, आदरणीय हमारे त्रिदेवों को, मतलब हमारे आदरणीय doctor Ramesh Patil sir, company के सीएमडी और चेयरमैन, आदरणीय श्री प्रकाश खलाटे सर, आदरणीय श्री शशिकांत गुलुमकर सर, तीनों को नमन करते हुए आज का ये सेशन हम शुरुआत करते हैं। Dhanwantari next generation seven StarDhanwantari, है ना। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और सेवन StarDhanwantari दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग मतलब सेवन स्टार है। तो अभी सेवन स्टार क्या है, Dhanwantari के सेवन स्टार क्या है? तो पहला स्टार है आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन, जैसे कि हमारा इम्यूरिच है, डिटॉक्सिफाई है, ग्रीन टी है, प्रोट्रिच डब्ल्यू, प्रोट्रिच जनरल है, ओके, तो अलग-अलग जितने भी आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी जो मेडिसिन है इंसानी सेहत के लिए, तो ये पहला स्टार है दोस्तों। और दूसरा स्टार है the wellness nutrition, हमारी सेहत के लिए जो भी पोषक आहार के प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है तो ये सारे जैसे कि इम्यूरिच जैसे बताया, कैलोरीज बताया, तो इम्यूरिच है, टैबलेट कैलोरीज है, स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स है, प्रोट्रिच जनरल है, तो ये सारे पोषक है, प्रोट्रिच डब्ल्यू है, कार्निको टेन है दोस्तों। तो ये सारे पोषक आहार वाले जो भी न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट्स है, तो ये हमारा Dhanwantari का दूसरा स्टार है। तीसरा स्टार है केमिकल फ्री होम केयर, मतलब हमारे घर में जो भी आ, मतलब प्रोडक्ट्स की जरूरत होती है, जैसे कि अभी फर्श को साफ करने के करने वाला प्रोडक्ट है ना, कपड़ों को साफ करने वाला प्रोडक्ट, तो chemical free home care products ये तीसरा स्टार है दोस्तों। चौथा है हमारे शरीर के लिए है ना, नहाने के लिए जैसे कि शैम्पू है, साबुन है, अलग अलग है, क्या कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट है, क्रीम्स है, तो ये हमारे हमारी शरीर के लिए और नहाने के लिए जो भी अलग अलग प्रोडक्ट्स है, बॉडी एंड बाथ प्रोडक्ट्स है, ये हमारा चौथा स्टार है। पांचवा स्टार दोस्तों खेती के लिए केमिकल, बिना केमिकल का है ना, गोबर का खाद जिसको हम कहते हैं ना, पुराने जमाने में जैसे हम लोग कहते हैं कि गोबर का खाद इस्तेमाल करके खेती और फसल उगाई जाती थी, तो इस तरह से रेसिड्यू फ्री ऑर्गेनिक फार्मिंग वाला ये हमारा पांचवा स्टार है। मतलब केमिकल के बिना किसानों के खेती के लिए है ना, केमिकल के बिना खेती के लिए कुछ प्रोडक्ट्स लाए हैं। और छठा स्टार कौन सा है, तो ये है एनिमल हेल्थ केयर, मतलब जानवरों की सेहत के लिए भी है ना, ये हमारा छठा स्टार है। और सातवां स्टार दोस्तों leader, smart leader accessories. Smart leader accessories मतलब किसी भी Dhanwantari के डिस्ट्रीब्यूटर को या किसी भी Dhanwantari के लीडर्स को क्या करना है, उनको है ना Dhanwantari को मार्केट में जाके प्रेजेंट करने के लिए है ना, Dhanwantari के प्रोडक्ट्स को प्रेजेंट करने के लिए उनको स्मार्ट लीडर एसेसरीज भी दिया है। तो स्मार्ट लीडर लीडर एसेसरीज में क्या आता है दोस्तों, तो Dhanwantari का ब्लेजर, उसके बाद Dhanwantari का टाई, Dhanwantari का शर्ट्स है ना, Dhanwantari का बेल्ट, Dhanwantari वॉच दोस्तों, और Dhanwantari के सॉक्स, ओके। और ये सारे Dhanwantari में लीडर, स्मार्ट लीडर एसेसरीज में लैपटॉप बैग और क्या बोलते हैं, travel travelling trolley trolley bag है ना, जब भी हम बाहर जाते हैं दो दो तीन तीन दिन के लिए तो ट्रैवलिंग ट्रॉली बैग भी है, ओके, और Dhanwantari के पर्स। तो ये सारे स्मार्ट लीडर एसेसरीज हम लोगों को अगर इस इस सारे चीजों के साथ अगर हम सही तरह से हम लोग है ना जाते हैं तो हम लोगों को Dhanwantari को प्रेजेंट करने में बहुत आसान तरीका रहेगा और बहुत एक प्रोफेशनल तरीका रहेगा। तो इस तरह से आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन जो आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है हमारे, डिटॉक्सिफाई है, प्रोटीन जनरल है, ग्रीन टी है, अलग अलग प्रोडक्ट्स, तो ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट प्रोप्राइटरी मेडिसिन ये पहला स्टार। दूसरा, हमारी सेहत के लिए जो भी पोषक आहार के प्रोडक्ट की जरूरत है, जैसे कि इम्यूरिच है, प्रोटीन जनरल, कैलोरीज, डिटोमैक्स, ओके, ओमे कैप्सूल, ओमेगा रिच, तो ये सारे हमारा दूसरा स्टार वेलनेस न्यूट्रिशन। और केमिकल फ्री होम केयर, घर में जो भी फर्श के लिए, कपड़ों के लिए जो भी प्रोडक्ट्स की जरूरत है है ना, वो भी केमिकल फ्री है दोस्तों।
और बॉडी और बात हमारे शरीर और हमारे नहाने के लिए कॉस्मेटिक्स भी है, साबुन भी है और हमारे शरीर के लिए परफ्यूम है है ना? ये सारे हमारे शरीर और हमारे नहाने के लिए ये हमारा चौथा स्टार, पांचवा स्टार खेती में केमिकल के बिना, है ना, रासायनिक तत्वों के बिना अगर खेती करनी है, जैसे पुराने जमाने में हम लोग इस्तेमाल करते थे गोबर का खाद के साथ साथ खेती करते थे, तो इस तरह का organic residue free organic farming है ना, किसानों के लिए खेती के लिए प्रोडक्ट लाया। और जैसे किसानों को खेती महत्वपूर्ण है, वैसे ही जानवर जैसे कि गाय, भैंस और बकरी भी इंपॉर्टेंट है। और इसी तरह से है ना, तो गाय, भैंस और बकरी या कई जानवरों के अलग अलग जानवरों के लिए भी, उनके लिए भी प्रोडक्ट्स है। मुर्गी जैसे कि मुर्गी है, ओके। और सातवां स्टार है स्मार्ट लीडर एक्सेसरीज दोस्तों। तो यही है सेवन StarDhanwantari, ओके। और सेवन StarDhanwantari में जो कि हमारे इंसानी सेहत के लिए या, या हमारे हेल्थ के लिए पहला प्रोडक्ट है कैप्सूल इम्यूरिच। दोस्तों कैप्सूल इम्यूरिच कंपनी का सबसे पहला प्रोडक्ट और कैप्सूल इम्यूरिच में है गोपीयूष। दोस्तों गोपीयूष के बारे में हम सब लोग जानते हैं, गोपीयूष हम लोग बचपन से देख रहे हैं, है ना, और गोपीयूष को हम लोग ने खाया भी है और किस तरह से खाया है ये भी पता है हम लोगों को। तो गोपीयूष मतलब गाय का पहला दूध, गाय का पहला दूध मतलब बछड़ा पैदा होने के बाद पहले तीन दिन तक जो दूध निकलता है, सॉरी, तो बछड़ा पैदा होने के बाद जो पहले तीन दिन तक है ना, जो गाढ़ा पीला दूध मिलता है उसी को गाय का पहला दूध और संस्कृत में गोपीयूष बोला गया है। दोस्तों इम्यूरिच के, इम्यूरिच में जो गोपीयूष है, है ना, तो पांच हजार साल पहले, अंदाजन पांच हजार साल पहले आयुर्वेद में गोपीयूष के बारे में ऋषि मुनियों ने लिख के रखा है। और यही गोपीयूष जो आयुर्वेद में लिखा गया है, यही गोपीयूष हम लोगों ने है ना कैप्सूल इम्यूरिच के माध्यम से लोगों तक लाया है। और कैप्सूल इम्यूरिच जो कि हमारा सबसे पहला शुरुआती प्रोडक्ट है, एक जबरदस्त गोपीयूष के बारे में है ना, Dhanwantari पहली कंपनी है जिन्होंने गोपीयूष के बारे में बात करना शुरू किया। वरना हम लोगों को तो गोपीयूष पता ही था, गाय का पहला दूध हम लोग हर, हर साल बछड़ा पैदा होने के बाद गाय का पहला दूध तो मिलता है, है ना, लेकिन वो बछड़े को देने के बाद है ना, हम लोग इंसान लोग उसको क्यों खाते थे ये भी हम लोगों को, मतलब गाय का पहला दूध सभी को पता है लेकिन उसका महत्व पता नहीं है। तो इसका महत्व किसने लिख के रखा? आयुर्वेद में ऋषि मुनियों ने लिख के रखा। तो आप लोगों को यहाँ पे आप लोग खुद पूछोगे सर कैप्सूल इम्यूरिच में जो गोपीयूष है, है ना, ये जो गोपीयूष है तो ये गाय का पहला दूध जिसको हम हिंदी में कहते हैं, तो।
पहला प्रश्न आपका ये होगा कि ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में ही आयुर्वेद में क्यों लिख के रखा? भैंस को भी पहला दूध है, बकरी को भी पहला दूध है, ऊँट को भी पहला दूध है, जितने भी स्तनधारी जानवर है सभी को पहला दूध है। ओके, तो सभी मैमल्स को पहला, तो ये सारे स्तनधारी जानवरों को छोड़ के ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख कर रखा? तो ये आपका पहला प्रश्न रहेगा। तो कैप्सूल इम्यूनिटी के माध्यम से जो गोपीयूष के गोपीयूष हम दे रहे हैं, तो इसके बारे में है ना, तो पहला प्रश्न आपका क्या है कि ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख के रखा, बाकी स्तनधारी जानवरों के पहले दूध के बारे में क्यों नहीं लिखा, ये पहला प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है ना, अगर आप लोग हम लोग ध्यान देंगे तो ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध को पीयूष बोला है, गो पीयूष, गो मतलब गाय और पीयूष मतलब अमृत बोला है। तो लोग दोस्तों अमृत मतलब क्या है? अमृत मतलब आमरण, नो डेथ। तो यहाँ पे देखो, जान, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध को ही अमृत क्यों बुलाया, बाकी जानवरों के पहले दूध को अमृत क्यों नहीं बुलाया, ये भी हमारा है ना, ये एक, ये भी हमारा दूसरा प्रश्न रहेगा। तो पहला प्रश्न ये है कि ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लेकर रखा है ना, बाकी जानवरों के पहले दूध के बारे में क्यों नहीं लेकर। दूसरा प्रश्न है कि ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध को पीयूष मतलब पीयूष मतलब अमृत, गो पीयूष मतलब अमृत क्यों बुलाया। और तीसरा प्रश्न ये है कि आपका ये रहेगा कि ये जो गोपीयूष है ये आधुनिक बीमारियों में कैसे काम करेगा, मॉडर्न डिसीजेस में कैसे काम करेगा दोस्तों। तो ये बहुत ही जबरदस्त, मतलब गोपीयूष के बारे में 10 साल से मैं जब इसके बारे में बात कर रहा हूं, आदरणीय डॉक्टर रमेश पाटिल सर को बहुत सारा धन्यवाद, क्योंकि है ना उन्होंने जो मौका दिया गोपीयूष के बारे में बात करने के लिए, है ना, तो उस मौके की वजह से आज है ना बहुत सारी जानकारी मिली आदरणीय डॉक्टर रमेश पाटिल सर के और त्रिदेवों के आशीर्वाद की वजह से हम लोग है ना बहुत सारा गोपीयूष के बारे में, Dhanwantari पहली कंपनी है दोस्तों जो गोपीयूष के बारे में इतना सारा जानकारी दे रही है और बहुत बढ़िया तरीके के और वैज्ञानिक जानकारी दे रही है। दोस्तों हम लोग ऐसे ही बात नहीं कर रहे कि आप गोपीयूष खाओ और आपके अलग-अलग बीमारियों में फायदा होगा, ऐसा नहीं है। कौन सा गोपीयूष में कौन सा तत्व है जो अलग-अलग बीमारियों में, डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, जोड़ों का दर्द है, कैंसर है, आस्थमा है, सोरियासिस है, ओके, अलग-अलग लीवर का तकलीफ होगा, क्या किडनी का तकलीफ होगा, स्किन का, त्वचा का तकलीफ होगा, फेफड़ों का, कोई भी प्रॉब्लम में गोपीयूष कैसा काम करता है, ये Dhanwantari पहली कंपनी है। कौन सा कौन सा तत्व गोपीयूष में कौन से कौन से बीमारी में काम करता है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बोला कि कैप्सूल के माध्यम से जो हम गोपीयूष दे रहे हैं और गोपीयूष है ना, तो पहला प्रश्न ये है कि ऋषि मुनि ने गोपीयूष के बारे में ही क्यों लिख के रखा है ना, भैंस को भी पहला दूध है, उसके बाद उसके बारे में बकरी को भी पहला दूध है, ऊंट को भी, उसके बारे में क्यों नहीं लिख के रखा। और दूसरा प्रश्न ये है कि ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध को, है ना, गोपीयूष को पीयूष की बुलाया। और तीसरा, ये जो गोपीयूष है ये मॉडर्न डिसीजेस में कैसे काम करेगा हम जानेंगे। तो दोस्तों इम्यूरिच के बारे में जब हम बात करते हैं, अगर सब लोगों, दोस्तों अगर इम्यूरिच को समझना है, ओके, तो हम लोगों को पहले माँ के पहले दूध के बारे में समझना पड़ेगा। तो इम्यूरिच का जो विषय है, है ना, हम लोग इस तरह से शुरुआत करते हैं कि हम जब पैदा हुए तो हम लोगों को माँ का पहला दूध मिलता है। तो इम्यूरिच का विषय, इम्यूरिच में जो गोपीयूष है, इस गोपीयूष का विषय हम इस तरह से शुरुआत करते हैं कि हम जब पैदा हुए तो हम लोगों को माँ का पहला दूध मिलता है और हम क्या देखते हैं, माँ का पहला दूध बच्चे को बचा रहा है बीमारियों से और बच्चे की बढ़त भी कर रहा है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि माँ का पहला दूध बच्चे को बचा रहा है बीमारियों से और बच्चे की बढ़त भी कर रहा है। तो माँ के पहले दूध में ऐसे कौन से तत्व हैं जो बच्चे को बचा रहा है बीमारियों से और बच्चे की बढ़त भी कर रहा है? तो माँ के पहले दूध में है रोग प्रतिकार क्षमता के तत्व, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं इम्यून फैक्टर्स। और माँ के पहले दूध में दूसरा तत्व है ग्रोथ फैक्टर्स, जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं शरीर को बढ़ाने वाला तत्व। ग्रोथ मतलब बढ़ाना, फैक्टर्स मतलब तत्व। तो शरीर को बढ़ाने वाला तत्व, ये दूसरा तत्व माँ के पहले दूध से मिलता है। और तीसरा तत्व है पोषक तत्व, न्यूट्रिशनल फैक्टर्स। तो माँ के पहले दूध से रोग प्रतिकार क्षमता के तत्व इम्यून फैक्टर्स, शरीर को बढ़ाने वाले तत्व ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रि पोषक तत्व न्यूट्रिशनल फैक्टर्स हम लोगों को माँ के पहले दूध से मिलते हैं। लेकिन देखो दोस्तों, पहला जो पड़ाव है, पहला जो पॉइंट है, हम लोगों ने क्या सोच, कहा, क्या समझा, क्या सुना है कि माँ के पहले दूध से, है ना, माँ के पहले दूध में ऐसे कौन से तत्व हैं जो हम बच्चे को बचा रहा है बीमारियों से और बच्चे की बढ़त भी कर रहा है। तो माँ के पहले दूध में पहला पड़ाव में हम लोगों ने ये जाना कि माँ के पहले दूध से हम लोगों को तीन तत्व मिलते हैं। पहला तत्व है इम्यून फैक्टर्स, रोग प्रतिकार क्षमता के तत्व। दूसरा तत्व है ग्रोथ फैक्टर्स, है ना, ग्रोथ मतलब शरीर को बढ़ाने वाले तत्व। और तीसरा तत्व है न्यूट्रिशनल फैक्टर्स, मतलब पोषक तत्व, पोषक आहार का तत्व। तो यहाँ पे दूसरा पड़ाव में हम लोग क्या जानते हैं दोस्तों कि माँ के पहले दूध से इम्यून फैक्टर्स, ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रिशन फैक्टर्स, रोग प्रतिकार क्षमता के तत्व, शरीर को बढ़ाने वाले तत्व और पोषक तत्व तो मिलते हैं, लेकिन है ना, अभी दूसरे पड़ाव में हम क्या जानेंगे कि immune factor, growth factor, nutrition factor मिलने के बाद, माँ के पहले दूध से मिलने के बाद, इसमें जो ग्रोथ फैक्टर है, दूसरा तत्व ग्रोथ फैक्टर, तो ग्रोथ फैक्टर्स का पहला काम क्या है दोस्तों? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, है ना। शरीर, हम लोग इतने बड़े क्यों हो गए? हमारा शरीर का भी विकास हो गया, हमारे शरीर की ऊंचाई भी बढ़ गई। तो ये ऊंचाई और शरीर का विकास क्यों हो गया? क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का पहला काम क्या है दोस्तों? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। और दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। यही ग्रोथ फैक्टर्स जो हमारे शरीर का विकास करते हैं, हमारे शरीर को बढ़ाते हैं, तो यही ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। दोस्तों रिपेयर एंड रीजनरेशन एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है, लेकिन अभी ये प्रक्रिया का उदाहरण कैसे देते हैं, कैसे देते हैं हम लोग? तो अभी रिपेयर एंड रीजनरेशन मतलब रिपेयर और रीजनरेशन, रीजनरेशन मतलब क्या है? पुनर्निर्माण। ओके, पुनर्निर्माण, हमारे शरीर का पुनर्निर्माण कैसे होता है दोस्तों? जैसे कि अभी ग्रोथ फैक्टर्स का, तो पहले पड़ाव में हम लोगों ने देखा कि माँ के पहले दूध से हम लोगों को इम्यून फैक्टर्स, ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रिशन फैक्टर्स हम लोगों को मिलते हैं। लेकिन दूसरे पड़ाव में, मतलब है ना, दूसरे पार्ट में हम लोग क्या क्या सुनते हैं कि माँ के पहले दूध से immune factor, growth factor, nutrition factor तो मिल गए, लेकिन इसमें जो ग्रोथ फैक्टर है, immune factor, growth factor, nutrition factor में जो ग्रोथ फैक्टर है, तो ग्रोथ फैक्टर का पहला काम क्या है? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, और दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। ओके, तो रिपेयर एंड रीजनरेशन, अभी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट तो देख लिया, जो भी बच्चा है ना पैदा होता है वो बढ़ धीरे धीरे बढ़ता है, उसके शरीर का विकास भी होता है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का पहला काम है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। लेकिन इसी बच्चे में रिपेयर एंड रीजनरेशन का मतलब क्या है? यही growth factors repair and regeneration भी करते हैं। अभी रिपेयर एंड रीजनरेशन मतलब क्या है कि दोस्तों कभी भी हम लोगों को कोई भी घाव है ना, हमारी त्वचा कट जाती है, मांसपेशियां कट जाती है, या किसी भी कारण जब घाव हो जाता है शरीर में, तो दोस्तों हम लोग देखते हैं कि यही घाव जो है, घाव या कटना बिना दवाई के भी ठीक होता है कि नहीं, है ना। कई सारे महिलाओं में जब बात करते हैं तो महिलाओं में जब वो उनके किचन में है ना, रसोई में काम करते हुए कुछ जख्म हो जाता है कटने की वजह से, तो हम लोग क्या देखते हैं कि ये, या खेती में काम करते हुए किसानों को बहुत सारे जख्म हो जाते हैं, तो ये जख्म और मार जो है हम लोग देखते हैं कि बिना दवाई के भी ठीक होता है कि नहीं। क्यों ठीक होता है बिना दवाई के? क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। ये बहुत बड़ी प्रक्रिया है दोस्तों। जख्म होने के बाद हम लोग उसको छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं, लेकिन आ, शरीर अपने आप इस जख्म को ठीक क्यों कर पाता है, है ना? शरीर क्यों कर पाता है ठीक? क्योंकि हमारे शरीर में माँ के पहले दूध के माध्यम से क्या मिला? दूसरा तत्व, माँ के पहले दूध का दूसरा तत्व है ग्रोथ फैक्टर, शरीर को बढ़ाने वाला तत्व। तो यही शरीर को बढ़ाने वाला तत्व का दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। दोस्तों ये प्रक्रिया बहुत जरूरी और बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम लोग है ना उसको जब भी जख्म हो जाती है या मार लग जाता है तो हम वैसे ही छोड़ जाते हैं, लेकिन छोड़ने के बाद अपने आप ठीक क्यों होता है? क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। दोस्तों जब भी इस सेशन में मैं आपको पूछूंगा कि ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है, तो एक ही बात बोलनी है दोस्तों, रिपेयर एंड रीजनरेशन, क्योंकि यही प्रक्रिया है ना बड़े-बड़े इलाजों में नहीं हो रहा है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि बड़े-बड़े है ना, जब भी हम इमरजेंसी में एडमिट हो जाते हैं, है ना, डायबिटीज में अनकंट्रोल शुगर जब होती है, शुगर कंट्रोल नहीं होते तब हम एडमिट हो जाते हैं, या कभी भी स्ट्रोक हो जाता है, है ना, हार्ट अटैक हो जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो एडमिट हो जाते हैं। तो एडमिट होने के बाद मतलब यहाँ पे दोस्तों ध्यान देने वाली बात क्या है कि जब भी हमारे शरीर में डायबिटीज की वजह से या ब्लड के प्रेशर की वजह से या किसी भी बीमारी की वजह से जब भी हानि होती है, अंगों की हानि, ऑर्गेनल डैमेजेस, जैसे कि अभी हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि डायबिटीज की वजह से जो डायबिटिक नेफ्रोपैथी होता है, है ना, डायबिटिक रेटिनोपैथी होता है, डायबिटिक न्यूरोपैथी होता है, तो ये जो ऑर्गेनल डैमेज, डायबिटिक नेफ्रोपैथी मतलब किडनी डैमेज, डायबिटिक रेटिनोपैथी मतलब।
अंगों की हानि में भी ट्रीटमेंट नहीं है दोस्तों, है ना। ये जो अंगों की हानि होती है, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या किसी भी कारण की वजह से, तो ये जो अंगों की हानि, इसके लिए रिपेयर और रीजनरेशन नहीं है दोस्तों। और इसीलिए हम लोग देखते हैं कि ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या है, रिपेयर एंड रीजनरेशन। और इसीलिए तो हम लोगों ने पहला चीज क्या देखा कि पहला चीज ये देखा कि माँ के है ना, माँ के पहले दूध से हम लोगों को तीन तत्व मिलते हैं, इम्यून फैक्टर्स, ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रिशन फैक्टर्स मिलते हैं। लेकिन दूसरा पॉइंट, दूसरे पड़ाव में हम लोगों ने क्या देखा कि माँ के पहले दूध से तीन तत्व जो मिलते हैं, immune factor, growth factor, nutrition factor, इसमें जो दूसरा फैक्टर है ग्रोथ फैक्टर, इसका का, पहला काम क्या है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, दूसरा काम क्या है रिपेयर एंड रीजनरेशन दोस्तों। और तीसरा पड़ाव क्या होता है इसी में, गोपी माँ के पहले दूध में, है ना, तीसरा पड़ाव क्या है कि माँ के पहले दूध से ये जो तीन तत्व मिले, immune factor, growth factor, nutrition factor मिले, इन तीन तत्वों का असर, मतलब माँ के पहले दूध का असर हमारे शरीर के ऊपर कब तक है? हमारी उम्र की 40, 50, 60 साल तक माँ के पहले दूध का असर रहता है। और इसलिए हम क्या देखते हैं, जब तक माँ के पहले दूध का असर रहता है तब तक कोई भी बीमारी नहीं होती है। इसीलिए हम लोग देखते हैं ना दोस्तों, तो माँ के पहले दूध का असर, मतलब माँ के पहले दूध के तत्वों का असर, माँ के पहले दूध के तत्व कौन से, immune factors, growth factor, nutrition factors का असर हमारे शरीर के ऊपर कब तक है? हमारी उम्र की 40, 50, 60 साल तक माँ के पहले दूध का असर होता है। और इसीलिए हम क्या देखते हैं, जब तक माँ के पहले दूध का असर होता है तब तक कोई भी बीमारी नहीं होते। जैसे कि कोई भी बीमारी, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या जो भी बीमारियाँ हैं, जोड़ों का दर्द, ये सारी बीमारियाँ उम्र होने के बाद ही क्यों आती है? क्योंकि उम्र होने के बाद ही माँ के पहले दूध के तत्वों का असर कम हो जाता है। और इसलिए हम देखते हैं कि कोई भी युवा लोग होते हैं 25, 30, 35, 40, 50, 60 साल तक कोई भी बीमारी, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या जोड़ों का दर्द नहीं होता है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है माँ के पहले दूध के तत्वों का असर कम होते होते खत्म हो जाता है। और इसीलिए उम्र बढ़ने के बाद, है ना, माँ के पहले दूध का असर खत्म हो गया। तो उम्र बढ़ने के बाद माँ के पहले दूध का असर खत्म होने की वजह से क्या हो गया दोस्तों, बीमारियाँ बढ़ गई। तो यहाँ पे, है ना, ध्यान देने वाली बात क्या है कि उम्र बढ़ने के बाद माँ के पहले दूध का असर खत्म होने के बाद, बीमारी बढ़ने के बाद, इस उम्र में 40, 50, 60 साल के बाद की उम्र में हम लोगों को फिर से किसकी जरूरत है, फिर से माँ के पहले दूध के तत्वों की जरूरत है, है ना दोस्तों, है ना। उम्र बढ़ने के बाद माँ के पहले दूध का असर खत्म होने के बाद क्या हो गया, माँ के पहले दूध का असर, पहले दूध का असर खत्म होने की वजह से क्या हो गया, बीमारियाँ बढ़ गई। तो इस उम्र में हम लोगों को फिर से बढ़ते उम्र में फिर से किसकी जरूरत है, फिर से माँ के पहले दूध के तत्वों की जरूरत है। लेकिन इस उम्र में माँ के पहले दूध के तत्व नहीं मिल सकते। इसीलिए ऋषि मुनि ने क्या किया, आयुर्वेद में गाय के पहले दूध के बारे में लिख के रखा। तो आप लोग पूछोगे सर बढ़ते उम्र में 40 50 60 साल के बाद फिर से जब माँ के पहले दूध के तत्वों की जरूरत है तो वो तो माँ के पहले दूध के तत्व मतलब माँ के, वो तो एक ही बार मिलते हैं जब हम पैदा होते हैं, है ना। जब माँ का पहला दूध जो एक ही बार मिलता है जब पैदा पैदा होता है, उसके बाद तो हम नहीं मिलता है। तो ऋषि मुनि ने क्या किया, इस बढ़ती उम्र में माँ के पहले दूध के तत्वों की जब फिर से हम लोगों को जरूरत है, इंसानों को जरूरत है, तो ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में लिख के रखा। तो आप लोग पूछोगे सर ऋषि मुनियों ने गाय माँ के पहले दूध के तत्वों की जब फिर से जरूरत है तो ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख के रखा, है ना। भैंस को भी पहला दूध है, बकरी को भी पहला दूध है, ऊंट को भी पहला दूध है, जितने भी स्तनधारी जानवर है सभी को पहला दूध है। तो बाकी जानवरों को छोड़ के ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में ही क्यों लिख के रखा, है कि नहीं? तो ऋषि मुनियों ने माँ के पहले दूध के तत्व जब बढ़ते उम्र में फिर से चाहिए तो ऋषि मुनियों ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख के रखा? तो यही प्रश्न साइंटिस्ट लोगों को भी है ना आया। तो उन्होंने देखा है ना, जब साइंटिस्ट लोगों ने भी यही देखा कि बढ़ते उम्र में जब माँ के पहले दूध के तत्व फिर से जब चाहिए तो ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख के रखा, ये जब साइंटिस्ट लोगों ने देखा और साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, साइंटिस्ट लोगों ने उसके ऊपर खोज किया, है ना, गाय के पहले दूध के ऊपर खोज किया और उनको ये पता चला कि माँ के पहले दूध के तत्व और गाय के पहले दूध के तत्व दोनों समान है। तो अभी हम लोगों को पता चल गया है ना कि माँ के पहले दूध के तत्व बढ़ते उम्र में फिर से जब चाहिए तो हम लोगों को ऋषि मुनि ने गाय के पहले दूध के बारे में क्यों लिख के रखा, क्योंकि है ना माँ के पहले दूध के तत्व और गाय के पहले दूध के तत्व दोनों समान है। और इसीलिए आपको समझ में आया होगा कि हम लोग गाय को गो माता क्यों कहते हैं, भैंस को माता क्यों नहीं कहते हैं, बकरी को माता क्यों नहीं कहते हैं, क्योंकि माँ के पहले दूध के तत्व और गाय के पहले दूध के तत्व दोनों समान है। और इसीलिए है ना ये बढ़ती उम्र में फिर से जब माँ के पहले दूध के तत्वों की जरूरत है तो हम लोगों को कहाँ से मिल रहे हैं, गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं। तो लोग दोस्तों, और इसीलिए हम गाय को गो माता कहते हैं, क्योंकि इस उम्र में फिर से जब माँ के पहले दूध के तत्वों की जरूरत है तो हम लोगों को गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं, गो पीयूष से मिल रहे हैं। अभी हम लोग ये बात करेंगे। तो आप लोगों ने सुना कि माँ के पहले दूध के तत्व फिर से जब चाहिए तो गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं, लेकिन आप लोग ये पूछोगे बहुत बढ़िया सर कि माँ के पहले दूध के तत्व फिर से चाहिए तो गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं, गो पीयूष से मिल रहे हैं, लेकिन फिर से माँ के पहले दूध के तत्व फिर से गाय के पहले दूध से मिलेंगे तो क्या फायदा है ना। माँ के पहले दूध से तत्व, माँ के पहले दूध के तत्वों से पहले दूध के पहले दूध से कौन से तत्व मिलते हैं? इम्यून फैक्टर्स, ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रिशन फैक्टर्स। यही इम्यून फैक्टर, ग्रोथ फैक्टर और न्यूट्रिशन फैक्टर फिर से कहाँ से मिल रहे हैं? गोपीयूष के माध्यम से, गाय के पहले दूध के माध्यम से मिल रहे हैं।
ओके, तो आप लोग पूछोगे कि सर बहुत बढ़िया सर, माँ के पहले दूध के तत्व फिर से जब चाहिए तो गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं, लेकिन फिर से मिलेंगे तो क्या होगा, फिर से इम्यून फैक्टर्स मिलेंगे तो क्या होगा, फिर से ग्रोथ फैक्टर्स मिलेंगे तो क्या होगा, है ना, फिर से न्यूट्रिशन फैक्टर्स मिलेंगे तो क्या होगा, है ना। तो दोस्तों बढ़ते उम्र में बीमारियाँ क्यों बढ़ गई? क्योंकि रोग प्रतिकार क्षमता कमजोर हो गई। तो गाय के पहले दूध से फिर से रोग प्रतिकार क्षमता के तत्व तो मिलेंगे तो प्रतिकार क्षमता अच्छी हो जाएगी, प्रतिकार क्षमता अच्छी हो जाएगी तो बीमारियाँ ठीक हो जाएँगी। और बीमारियाँ तो ठीक हो गई दोस्तों, रोग प्रतिकार क्षमता की तत्वों की वजह से बीमारियाँ तो ठीक हो गई, लेकिन बीमारी की वजह से जो अंगों की हानि हो गई दोस्तों उसको ठीक कौन करेगा? ग्रोथ फैक्टर्स, क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है? रिपेयर एंड रीजनरेशन। दोस्तों ये बढ़िया, ये प्रक्रिया बहुत बढ़िया है, बड़ी है, और ये प्रक्रिया फिर से जब चाहिए, है ना, इसीलिए हम लोग देखते हैं कि युवाओं में कोई भी बीमारियाँ, कोई भी जख्म ठीक होने में और वयस्क लोगों में कोई भी बीमारियाँ ठीक होने में टाइम लगता है। तो युवाओं में जल्दी ठीक हो जाते हैं बीमारियाँ और जख्म, और लेकिन वयस्क लोगों में, बूढ़े लोगों में यही जख्म और बीमारियाँ धीमी, धीरे से ठीक होती है, क्योंकि क्या होता है, उम्र बढ़ने के बाद माँ के पहले दूध के तत्वों का असर खत्म हो जाता है, कम हो जाता है, इसीलिए है ना रिकवरी, रिपेयर एंड रीजनरेशन नहीं होता है। यही तत्व फिर से जब गाय के पहले दूध से मिलते हैं तो यही रिपेयर एंड रीजनरेशन फिर से ठीक शुरू हो जाता है। और इसीलिए दोस्तों हम लोग जब बात कर रहे थे कि गाय के पहले दूध के माध्यम से वही तत्व माँ के पहले दूध के तत्व फिर से मिलेंगे तो क्या होगा, फिर से इम्यून फैक्टर्स मिलेंगे तो इम्यून सिस्टम अच्छी हो जाएगी, इम्यून सिस्टम अच्छी हो जाएगी तो कोई भी बीमारी शरीर में है ना नहीं टिक सकती, और इम्यून सिस्टम अच्छी रहेगी तो बीमारियाँ ठीक हो जाएँगी, बीमारियाँ ठीक हो गई, लेकिन बीमारी की बीमारी तो ठीक हो गई दोस्तों, रोग इम्यून फैक्टर्स की वजह से, रोग प्रतिकार क्षमता की वजह से बीमारियाँ तो ठीक हो गई, लेकिन बीमारी की वजह से जो अंगों की हानि हो गई, ऑर्गेनल डैमेजेस, उसको ठीक कौन कर रहा है? ग्रोथ फैक्टर्स दोस्तों। और ग्रोथ फैक्टर सिर्फ गो पीयूष में पाए जाते हैं, प्राकृतिक तरह से पाए जाते हैं दोस्तों। और एक महत्वपूर्ण बात मैं ये कहना चाह रहा हूं कि धन, जो भी गोपीयूष में इम्यूनिस्ट के माध्यम में, माध्यम से जो भी गोपीयूष है दोस्तों, तो ये जो गोपीयूष में immune factors, growth factor, nutrition factors है, ये कोई भी साइंटिस्ट उनके साइंस लैब में तैयार नहीं कर सकता। सिर्फ प्राकृतिक माध्यम से, सिर्फ गोपीयूष में से ये तैयार हो सकते हैं इम्यून फैक्टर्स और ग्रोथ फैक्टर्स और न्यूट्रिशन फैक्टर्स। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे, अब तक हम लोगों ने ये देखा कि माँ के पहले दूध के तत्व फिर से जब चाहिए तो गाय के पहले दूध से मिल रहे हैं। अभी इसके बाद हम लोग ये देखेंगे तो ये जो गाय का पहला दूध है, ये मॉडर्न डिसीजेस, जो आधुनिक बीमारियाँ हैं, इसमें कैसे काम करेगा। दोस्तों हम शुरुआत करते हैं, है ना, हम लोग है ना डायबिटीज में बात करते हैं, ब्लड कर सकते हैं, ब्लड प्रेशर में बात कर सकते हैं, दिल की बीमारियों में बात कर सकते हैं, जोड़ों के दर्द में बात कर सकते हैं दोस्तों। तो डायबिटीज में है ना भी जबरदस्त तरीके से एक इलाज की तरह काम करता है दोस्तों गोपीयूष। ओके, ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारियाँ में इसमें बहुत सारी वैज्ञानिक संदर्भ है, साइंटिफिक रेफरेंसेस है, और जोड़ों के दर्द। तो मैं जनरली तीन ही बीमारियों के बारे में बात करता हूं।
डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारी और जोड़ों के दर्द में बात करते हैं दोस्तों। तो डायबिटीज में हम तो यहाँ पे बात नहीं करेंगे क्योंकि समय की कमी है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा सबसे जो आ, समझने वाला प्रॉब्लम है वो है जोड़ों का दर्द, है ना दोस्तों। तो जोड़ों के दर्द में दोस्तों, जोड़ों का दर्द का जो ज्ञान है वो बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों। जोड़ों का जोड़ों का दर्द इंटरेस्ट नहीं है, इंटरेस्टिंग नहीं है दोस्तों, जोड़ों का दर्द का ज्ञान बहुत इंटरेस्टिंग है। और गोपीयूष, अभी इसको अगर हम समझेंगे कि जोड़ों के दर्द में गोपीयूष कैप्सूल इम्यूरिच कैसे काम करता है, तो पहले हम लोगों को जोड़ों के दर्द क्यों होता है इसको समझना पड़ेगा। तो जोड़ों के दर्द में कैप्सूल इम्यूरिच और Arthorich tablet, Arthorich plus tablet, Calrich D two max और कैप्सूल ओमेगा रिच, ये चार प्रोडक्ट हम लोग रेकमेंड करते हैं। और जोड़ों के दर्द में कैप्सूल इम्यूरिच के साथ साथ Dhanwantari के अलग अलग प्रोडक्ट कैसे काम करते हैं हम जानेंगे। उसके पहले जोड़ों का दर्द क्यों होता है दोस्तों, तो जोड़ों का बीच में जो एक प्रकार की गद्दी होती है जिसको हम कार्टिलेज कहते हैं दोस्तों, कार्टिलेज कमजोर पड़ जाता है, है ना, कार्टिलेज डीजनरेशन कहते हैं उसको। तो दोस्तों कार्टिलेज, जोड़ों के दर्द में जब कार्टिलेज कमजोर पड़ जाता है तो वहां पे हम लोगों को जरूरत किसकी है दोस्तों, कार्टिलेज पुनर्निर्माण की जरूरत है, कार्टिलेज रीजनरेशन की, है ना। और हमारा, हम लोग देखते हैं कि अभी जोड़ों के दर्द में हमारे पास ट्रीटमेंट ऑप्शन क्या है दोस्तों, दर्द निवारक गोली। और आपको भी पता है दर्द निवारक गोली जब तीन तीन चार चार साल ली जाती है, पांच पांच साल ली जाती है दर्द निवारक जोड़ों के दर्द को कम करने के लिए, लेकिन पेन किलर खाने से, दर्द निवारक गोली खाने से क्या होता है दोस्तों, एसिडिटी, अल्सर, किडनी डैमेज। लंबे समय तक पेन किलर खाएंगे तो क्या होगा, एसिडिटी, अल्सर और पेन किलर। लेकिन हम लोगों को जरूरत किसकी है दोस्तों, कार्टिलेज रीजनरेशन की जरूरत है, है ना, कार्टिलेज मतलब कार्टिलेज के पुनर्निर्माण की जरूरत है। और हमारे पास क्या है, धन कैप्सूल इम्यूरिच में, कैप्सूल इम्यूरिच में है ग्रोथ फैक्टर्स, और ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या है, रिपेयर एंड रीजनरेशन। दोस्तों उन्नीस सौ छियानवे से लेके 2001 के बीच में गोपीयूष के ऊपर, जोड़ों के दर्द के ऊपर जो खोज हुआ है ना, उन्नीस सौ छियानवे से लेके 2001 के बीच में जोड़ों के दर्द में गोपीयूष के ऊपर जो खोज हुआ, और ये खोज किसने किया, सेंटर फॉर न्यूट्रिशनल रिसर्च नाम की ये एक संस्था है, इस संस्था ने किया। और ये खोज उन्नीस सौ छियानवे से 2001 के बीच की खोज क्या कहती है कि गोपीयूष में जो ग्रोथ फैक्टर है, transforming growth factor alpha and beta, ये transforming growth factor alpha and beta क्या करते हैं, कार्टिलेज फॉर्मेशन और बोन मैरो फॉर्मेशन। मतलब दोस्तों जोड़ों में जो हड्डियों की मजबूती की जरूरत है वो भी ग्रोथ फैक्टर से होता है, और हड्डियों के जोड़ों के बीच में जो कार्टिलेज होता है उसको भी तैयार करने के लिए फायदेमंद है दोस्तों, है ना।
इम्यूरिच, ओके, इम्यूरिच के माध्यम से ग्रोथ फैक्टर्स। और लेकिन दोस्तों है ना, हम जब देखते हैं आ, क्या कहते हैं उसको कि जोड़ों के दर्द में कार्टिलेज रीजनरेशन सिर्फ गोपीयूष के माध्यम से इम्यूरिच के साथ साथ क्या कहते हैं इम्यूरिच के साथ साथ Arthorich plus tablet, tablet Calrich D two max और कैप्सूल ओमेगा रिच, ये चारों प्रोडक्ट के माध्यम से बहुत सारे लोगों को जोड़ों के दर्द में फायदा हुआ है और है ना पेन किलर के साइड इफेक्ट्स की वजह से भी बचे हैं बहुत सारे लोग। तो यहाँ पे कार्टिलेज रीजनरेशन के बारे में बात करते हैं और और इस तरह से जोड़ों के दर्द में जहाँ पे हमारा ज्ञान ये कहता है कि कार्टिलेज रीजनरेशन नहीं हो सकता। और दोस्तों आपको भी पता है कि पेन किलर खाने की वजह से कार्टिलेज रीजनरेशन नहीं होता है, कार्टिलेज रीजनरेशन नहीं होता है। और हम लोगों को जरूरत किसकी है, बुढ़ापे में जब कार्टिलेज कमजोर हो जाता है, जोड़ों के बीच में गद्दी है ना, जोड़ों के बीच में जो गद्दी है उसको कार्टिलेज कहते हैं। और ये जो कार्टिलेज कमजोर हो जाता है तो ऐसे कार्टिलेज के कमजोरी को जरूरत किसकी है, कार्टिलेज रीजनरेशन है ना, कार्टिलेज के पुनर्निर्माण की जरूरत है। वहां पे इम्यूरिच, ऑर्थोरिच प्लस है ना, टैबलेट कैलोरीज डिटोमैक्स और कैप्सूल ओमेगा रिच, ये चारों प्रोडक्ट जोड़ों के दर्द में सबसे वो जोड़ों को फिर से नया बनाने की प्रक्रिया के बारे में बात करते हैं। और ये प्रक्रिया किसने बोली दोस्तों, उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 के बीच में जो centre of centre for nutrition research नाम की संस्था ने किया और उन्नीस सौ छियानवे से 2001 के से बीच में ये जो जिसकी जानकारी के साथ जब हम लोगों ने रिजल्ट लिया तो बहुत सारे लोगों को है ना फायदा हुआ, जोड़ों के दर्द में बहुत सारा आराम मिला दोस्तों। और इसीलिए यहाँ पे रीजनरेशन के बारे में जब बात चलती है दोस्तों, जब भी मैं पूछता हूँ कि ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है, तो ग्रोथ फैक्टर का दूसरा काम है रिपेयर एंड रीजनरेशन। और जोड़ों के दर्द में भी हम लोगों को जरूरत किसकी है दोस्तों, जोड़ों के दर्द में जरूरत है कार्टिलेज रीजनरेशन की। और सिर्फ और सिर्फ का इम्यूरिच, Arthorich plus, Calrich D two max और ओमेगा कैप्सूल ओमेगा रिच, ये चारों प्रोडक्ट एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है जोड़ों का दर्द में। इसी तरह से जोड़ों के दर्द में तो हम लोग बहुत सारा बात कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों जोड़ों के दर्द के साथ साथ बहुत सारे हम लोग डायबिटीज में, ब्लड प्रेशर में, सोरियासिस में, आस्थमा में, फेफड़ों का कोई भी प्रॉब्लम हो, लीवर का कोई भी प्रॉब्लम हो दोस्तों, किडनी में दोस्तों, किडनी में भी हम लोगों ने बहुत सारा रिजल्ट लिया है दोस्तों। किडनी के पेशेंट्स में है ना, अभी जैसे ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है, किडनी है ना, ग्रोथ फैक्टर्स का दूसरा काम क्या है, रिपेयर एंड रीजनरेशन। तो किडनी के पेशेंट्स में भी दोस्तों सीरम क्रिएटिन कम हो गया, क्योंकि किडनी के पुनर्निर्माण के बारे में बात करते हैं दोस्तों हम लोग। किडनी का पुनर्निर्माण मतलब पेशाब का प्रमाण बढ़ जाता है। किडनी रीजनरेशन मतलब क्या है कि किडनी मतलब किडनी का डैमेज किसी भी कारण से हो सकता है दोस्तों। किडनी में पथरी की वजह से होता है, किडनी में किसी इन्फेक्शन या सूजन की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, डायबिटीज ब्लड प्रेशर की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है। जो कई कारण होते हैं किडनी डैमेज के लिए, लेकिन किडनी डैमेज में जो भी है ना किडनी रीजनरेशन की जरूरत है तो इम्यूरिच और डिटॉक्सिफाई, इम्यूरिच डिटॉक्सिफाई और कम से कम एक लीटर पानी के साथ जब भी हम किडनी के पेशेंट में देते हैं तो कि यूरिन आउटपुट बढ़ता है दोस्तों। किडनी का पुनर्निर्माण का मतलब क्या है, यूरिन आउटपुट होता है दोस्तों। यूरिन आउटपुट बढ़ेगा तो सीरम क्रिएटिनिन क्या होगा, नॉर्मल हो जाएगा, और सीरम यूरिन आउटपुट बढ़ेगा, सीरम क्रिएटिनिन नॉर्मल हो जाएगा, तो किडनी नॉर्मल हो जाएगी दोस्तों। और इसीलिए किडनी रीजनरेशन में बहुत सारे रिजल्ट है हमारे पास, रिपोर्ट्स के साथ रिजल्ट है, ओके। और बहुत सारे वैज्ञानिक, वैज्ञानिक क्या कहते हैं संदर्भ भी, रेफरेंसेस भी है। तो इस तरह से दोस्तों इम्यूरिच के बारे में हम लोगों ने जोड़ों के दर्द में बाना जाना, किडनी इम्यूरिच के बारे में हम लोगों ने किडनी रीजनरेशन के बारे में जाना। सोरियासिस में दोस्तों बहुत सारे रिजल्ट हम लोगों ने लिए हैं। सोरियासिस में सो आठ आठ पंद्रह पंद्रह साल के सोरियासिस को भी, सोरियासिस में बहुत बढ़िया रिजल्ट है, ओके। कैंसर के पेशेंट में हम लोगों ने बहुत बढ़िया, जहां पे कीमोथेरेपी का साइड इफेक्ट्स को कम करने में फायदेमंद होता है गोपीयूष। और कैंसर में दोस्तों Imurich detoxify, okay, green rich, green tea tablet और प्रोट्रिच जनरल, ये जबरदस्त कॉम्बिनेशन है कैंसर में। कैंसर में कीमोथेरेपी को साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए। और दोस्तों इम्यूरिच में लैक्टोफेरिन नाम का जो तत्व है वो एंटी कैंसर काम करता है, कैंसर के विरोध में काम करता है दोस्तों, कैंसर के कोशिकाओं को खत्म करता है अपने आप, ओके, सेल अपोप्टोसिस बोलते हैं उसको, ओके। तो कैंसर की स्थिति में बहुत सारा हम बात कर सकते हैं, डायबिटीज में हम लोग बात कर सकते हैं, हम लोगों ने बात किया जोड़ों के दर्द में हम लोगों ने बात किया किडनी के स्थिति में। तो दोस्तों चाहे, चाहे डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, जोड़ों का दर्द, कैंसर, अस्थमा, सोरियासिस और जितने भी बीमारियां हैं, ओके, तो कई ऐसी बीमारियों में, है ना, बहुत सारी बीमारियों में कैप्सूल इम्यूरिच एक जबरदस्त प्रोडक्ट है दोस्तों। आज के सेशन में इतना ही ध्यान रखना है कि दुनिया में सिर्फ कैप्सूल इम्यूरिच के माध्यम से ही, है ना, जो भी अंगों की हानि होती है, देखो अंगों की हानि के, के लिए बहुत सारा कारण है। अंगों की हानि बुढ़ापे की वजह से होती है, अंगों की हानि बीमारियों की वजह से होती है, अंगों की हानि कई दवाओं के साइड इफेक्ट्स की वजह से ऑर्गेनल डैमेजेस होता है दोस्तों। और ऑर्गेनल डैमेजेस को रिपेयर करने के लिए एक ही ऑप्शन है कैप्सूल इम्यूरिच के माध्यम से, गोपीयूष के माध्यम से। ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या है, रिपेयर एंड रीजनरेशन दोस्तों। तो आज का सेशन का यही है, हम लोगों को क्या लेके जाना है, टेक टेक होम मैसेज क्या है दोस्तों कि ग्रोथ फैक्टर्स का काम है रिपेयर और रीजनरेशन, और जो भी शरीर में डैमेज होता है बीमारी की वजह से, बुढ़ापे की वजह से या कोई भी दवाई के साइड इफेक्ट्स की वजह से जो भी अंगों की हानि, ऑर्गेनल डैमेजेस होता है, उसको रिपेयर और रीजनरेट करने के लिए सिर्फ कैप्सूल इम्यूरिच के साथ साथ Dhanwantari के जो भी अलग अलग प्रोडक्ट्स है अगर कॉम्बिनेशन में लेते हैं तो डैमेज रिपेयर होता है दोस्तों। ये बहुत बड़ी बात है और ये बहुत बड़ी प्रक्रिया है भी है दोस्तों। और इसीलिए 12 साल से, है ना, Dhanwantari पहली ऐसी कंपनी है जिन्होंने गोपीयूष के बारे में बात करना शुरू किया 12 साल पहले, इम्यूनिटी के बारे में बात करना शुरू किया, रिपेयर एंड रीजनरेशन के बारे में बात करना शुरू किया, ओके, किडनी रीजनरेशन के बारे में बात करना शुरू किया दोस्तों। और इसीलिए, है ना, तो कैप्सूल इम्यूरिच में आज का टेक होम क्या है कि ये एकमात्र प्रोडक्ट है जो कि इम्यूनिटी को जबरदस्त तरीके से इम्यूनिटी को नॉर्मल कर देता है, इम्यूनिटी को शरीर में नॉर्मल कर देता है और इम्यूनिटी को बनाए रखता है। उतना ही नहीं, इसमें जो इम्यून फैक्टर्स है इम्यूनिटी को बनाए रखते हैं जबरदस्त तरीके से, और ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या है, रिपेयर एंड रीजनरेशन, जो कि बहुत बड़ी प्रक्रिया है दोस्तों। आप लोगों को पता चलेगा कि किसी को भी किडनी डैमेज होता है या लीवर डैमेज होता है या फेफड़ों के डैमेज में, दोस्तों आपको बता दूं मैं, फेफड़ों की जब बात चली है दोस्तों, तो फेफड़ों के जो भी अब कोरोना की स्थिति चल रही है दोस्तों, कोरोना की स्थिति में भी है ना, इम्यूरिच, डिटॉक्सीफाइव, प्रोटी जनरल है ना, ओरैक 99, माउथ सैनिटाइजर, ओके, ये जितने भी प्रोडक्ट्स है, पंच तुलसी है, मैग्नोरिच है, एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन, इम्यूरिच, डिटॉक्सिफाई, प्रोटीरिच, ओरैक 99 के प्लस माउथ स्प्रे, ओरैक 99 पेस्टाइल्स है ना, और पंच तुलसी, मैग्नोरिच, ये जितने भी सात आठ प्रकार के प्रोडक्ट्स है, एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है कोरोना की स्थिति में। दोस्तों कोरोना की स्थिति में अगर हम बात करेंगे तो वो अगर अलग सा विषय बनेगा, लेकिन आपको मैं अभी मतलब बता दूं कि कोरोना के लिए ये सबसे बढ़िया जबरदस्त प्रोडक्ट इम्यूरिच है, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि वायरस को नष्ट करने के लिए इम्यूरिच में है लैक्टोफेरिन। दोस्तों लैक्टोफेरिन किसी भी वायरस को नष्ट करने करने वाला एक तत्व है गोपीयुष के माध्यम से, इम्यूरिच के माध्यम से। तो कोरोना में भी दोस्तों बहुत धैर्य से अगर हम लोग इस चीज को, दोस्तों अभी कोरोना के बारे में जब हम इम्यूरिच के बारे में लैक्टोफेरिन के बात करते हैं, लैक्टोफेरिन जो कि वायरस को नष्ट करता सकता है, और मैंने ये भी देखा है दोस्तों कि ओरैक 99 के प्लस माउथ सैनिटाइजर एक जबरदस्त हल्दी का स्प्रे है। और दोस्तों मैंने ये भी देखा है कि ये जो माउथ स्प्रे है, है ना, ओरैक 99 के प्लस माउथ सैनिटाइजर, हल्दी का, हल्दी से बना हुआ माउथ स्प्रे, माउथ सैनिटाइजर एक जबरदस्त प्रोडक्ट है दोस्तों। भारत में किसी के पास भी ये प्रोडक्ट नहीं है, सिर्फ Dhanwantari के प्रोडक्ट के पास ही है। और आपको पता है हल्दी के सारे गुण, हल्दी के जबरदस्त गुण इसमें हम लोगों ने दिए हैं। और आपको पता है हल्दी को स्प्रे में लाना एक बहुत बड़ा आविष्कार है। और आदरणीय प्रकाश खलाटे सर को और आदरणीय हमारे डॉक्टर रमेश पाटिल सर और आदरणीय शशिकांत गुलुमकर सर, तीनों त्रिदों को हम जितना धन्यवाद कहेंगे उतना कम है, क्योंकि ये जो जबरदस्त प्रोडक्ट ओरैक 99 के प्लस माउथ स्प्रे है दोस्तों, ये कोरोना में की बात चल रही है इसलिए मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, सबसे ताकतवर प्रोडक्ट हमारे पास है, है ना, इम्यूरिच। दोस्तों इम्यूरिच के साथ साथ हर एक प्रोडक्ट दोस्तों एक जबरदस्त ताकतवर प्रोडक्ट, इसको समझने की जरूरत है हम लोगों को, Dhanwantari के प्रोडक्ट्स को बिल्कुल समझने की जरूरत है दोस्तों, इसके ताकत को समझने की जरूरत है। मैं पिछले दस साल से देख रहा हूं दोस्तों, जितना है ना, मैंने एलोपैथी में भी देखा है दोस्तों, मैंने Dhanwantari में भी जितने भी प्रोडक्ट्स है देखा है। तो ये अगर हम एलोपैथिक प्रोडक्ट के साथ साथ अगर Dhanwantari के प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हैं तो जहाँ पे एलोपैथिक प्रोडक्ट का प्रोडक्ट है ना, प्रोडक्ट का असर है ना नहीं होता, हो पाता है। कई बार एलोपैथिक प्रोडक्ट के माध्यम से कई लोगों को फायदा नहीं होता है, तो एलोपैथिक दवाइयों के साथ साथ है ना को अगर हम लोग इम्यून हमारे Dhanwantari के प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं तो बहुत बढ़िया जबरदस्त तरीके से लोगों को फायदा हुआ है। और दोस्तों हम लोगों ने देखा है कि Dhanwantari ने जो पंद्रह हजार बॉटल पुलिस डिपार्टमेंट में दी है दोस्तों, है ना, वो सबसे बढ़िया एक उदाहरण है कि वहां पे भी हम लोगों ने देखा कि जिन पुलिस डिपार्टमेंट में पुलिस वालों को हम लोगों ने दिया है ना, वहां पे भी जिनको कोरोना पॉजिटिव था तो ये चार दिन से एक हफ्ते के अंदर वो नेगेटिव भी हो गए, और जिनको इन्फेक्शन कोरोना का इन्फेक्शन नहीं था उनको बिल्कुल भी उसका असर नहीं हुआ। ये सबसे, और ये स्प्रे जो है दोस्तों, जब हम ओरैक 99 के प्लस माउथ स्प्रे, हल्दी का माउथ सैनिटाइजर के बारे में बात करते हैं, बहुत ही एक जबरदस्त और एक शक्तिशाली हल्दी का। और जैसे मैंने आप पहले भी बोला कि हल्दी को स्प्रे में लाना एक बहुत बड़ा आविष्कार है, और त्रिदेवों को हम जितना धन्यवाद बोलेंगे उतना बढ़िया, क्योंकि मैं बोलते हुए कभी थकूंगा नहीं दोस्तों। आप अगर मुझे चार दिन भी बोलोगे मैं थकूंगा नहीं दोस्तों, क्योंकि इतने जबरदस्त प्रोडक्ट्स को हमारे हाथ में, लेकिन हम लोगों को है ना इसकी ताकत दोस्तों समझने की जरूरत है। पहली बात, ओरैक 99 के प्लस माउथ सैनिटाइजर, हल्दी का स्प्रे, ओके, इसकी ताकत को समझने की जरूरत है। हम लोग है ना इसके, इसके ताकत को है ना समझे, क्योंकि मैंने इसको देखा है, ये बहुत बढ़िया तरीके का है ना। जैसे कि हम लोगों को पता है हल्दी एक जबरदस्त रोग प्रतिकार क्षमता को बढ़ाने वाली और रोग प्रतिकार क्षमता को बनाए रखने वाला प्रोडक्ट है हल्दी, ओके। और हल्दी रोग प्रतिकार क्षमता को बनाए रखते हुए हल्दी anti bacterial, antiviral, immunomodulator, okay, immune system को, रोग प्रतिकार क्षमता को बनाए रखता है और किसी भी वायरस को। और सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, है ना, मैंने एक चीज देखी है कि दोस्तों हैंड सैनिटाइजर देखो, ज्यादातर कोरोना का या किसी भी वायरस का असर मुंह से ज्यादा होगा कि हाथ से दोस्तों, तो ज्यादा असर होगा मुंह से। और इसीलिए ओरैक 99 के प्लस माउथ सैनिटाइजर सबसे ज्यादा इंफेक्शन का जो कारण है मुंह से हो सकता है, और इसीलिए वो सबसे बढ़िया प्रोडक्ट है। हैंड सैनिटाइजर तो है ना, साथ साथ अगर हम लोग सबसे ज्यादा मुंह का सैनिटाइजर, ये माउथ सैनिटाइजर ओरैक 99 के इस्तेमाल करते हैं तो सबसे बढ़िया और सबसे ज्यादा हमारी सुरक्षा हो सकती है। तो दोस्तों जैसे हम लोगों ने देखा कि इम्यूरिच के बारे में हम लोगों ने देखा, इम्यूरिच में इम्यूरिच के एक बात हम मैं, मैं हमेशा याद रखता हूं कि ये रोग प्रतिकार क्षमता को तो बनाए रखता है, लेकिन बीमारियों को ठीक करते हुए, बीमारियों के वजह से जो अंगों की हानि होती है, उन अंगों के हानि को रिपेयर और रीजनरेट का मतलब ऑर्गेनल डैमेजेस को रिपेयर और रीजनरेट का काम ग्रोथ फैक्टर्स करते हैं। और इस तरह से जैसे कि हमारी बात इम्यूरिच के बारे में बहुत सारा हम अलग अलग बीमारियों में घंटों तक बात कर सकते हैं। और कोरोना की जब बात चली तो इम्यूरिच में लैक्टोफेरिन है दोस्तों, और लैक्टोफेरिन किसी भी दुनिया में वायरस को नष्ट करने की ताकत रखता है दोस्तों। Okay, virus lactoferrin is a potent destroyer of viruses. Science में वैज्ञानिक, वैज्ञानिकों ने क्या बोला है कि गोपीयूष में जो लैक्टोफेरिन नाम का तत्व है वो एक शक्तिशाली वायरस का नाशक है, शक्तिशाली वायरस का नाशक है। किसी भी वायरस को नष्ट करके वायरस को लेवल को, वायरस के लेवल को कम करने की ताकत रखता है लैक्टोफेरिन। और सिर्फ लैक्टोफेरिन नहीं दोस्तों, पूरा गोपीयूष का गोपीयूष है ना, गोपीयूष पूरी तरह से, गोपीयूष में लैक्टोफेरिन ये तत्व है दोस्तों जो कि है ना वायरस को नष्ट कर सकता है। और यही लैक्टोफेरिन वायरस को तो नष्ट करता ही है, लेकिन यही लैक्टोफेरिन हमारी रोग प्रतिकार क्षमता को भी मेंटेन करने में मदद करता है। तो बहुत सारा हम यहाँ पे बात कर सकते हैं दोस्तों। तो इम्यूरिच है ना, किसी भी बीमारियों में डायबिटीज से लेके ब्लड प्रेशर से लेके वायरस से लेके है ना, एंटीबैक्टीरियल, एंटी डायबिटिक है ना, ब्लड प्रेशर, जोड़ों का दर्द, कैंसर, आस्थमा, सोरियासिस, ऐसी कई सारी बीमारियों में एक जबरदस्त प्रोडक्ट है कैप्सूल इम्यूरिच दोस्तों। तो कैप्सूल इम्यूरिच में हम लोग घंटों बात सकते हैं। कैप्सूल इम्यूरिच को हम छोटे बच्चों से लेके वयस्क लोगों तक, छोटे बच्चे से लेके वयस्क लोगों तक हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। और जिन बच्चों को माँ का पहला दूध नहीं मिला है, ऐसे बच्चों को भी गाय का पहला दूध माँ के पहले दूध के समान है। और इसीलिए किसी भी छोटे बच्चे को पैदा हुआ एक घंटा हुआ, ऐसे बच्चों को भी हम लोग इम्यूरिच दे सकते हैं। और इसीलिए छोटे बच्चे से लेके 80 90 100 साल के लोगों के वयस्क लोगों तक हम लोग है ना इम्यूरिच किसी भी सेहत, सेहत को मेंटेन करने, बीमारी से बचने के लिए भी और बीमारी ना, ना बीमारी ना होने के लिए भी और बीमार होने के बाद ठीक होने के लिए भी है ना इम्यूरिच के साथ साथ कॉम्बिनेशन प्रोडक्ट्स हम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो इम्यूरिच का ये सेशन जो था है ना, ये बहुत बड़ा सेशन है, ये कभी न खत्म होने वाला सेशन है दोस्तों। अभी अगला प्रोडक्ट हम देखते हैं चौको इम्यूनिटी। दोस्तों चौको इम्यूनिटी भारत का सबसे बढ़िया चॉकलेट, नाम में ही ये, ये नाम ही इतना जबरदस्त है, चौको इम्यूनिटी। चॉकलेट में इम्यूनिटी दी है दोस्तों, है ना। और इम्यूनिटी के लिए चॉकलेट ये बहुत जबरदस्त चॉकलेट है, क्योंकि चॉकलेट में क्या क्या है, चॉकलेट के साथ साथ इसमें है गाय का पहला दूध, काउ कोलोस्ट्रम, अश्वगंधा जड़ी बूटी, शंखपुष्पी जड़ी बूटी। और चॉको इम्यूनिटी एक पहला है ना, एक एक जड़ी बूटी वाला चॉकलेट है और चाको इम्यूनिटी से क्या क्या फ़ायदा होगा, छोटे बच्चे से लेके लेके कोई भी इसको ले सकता है है ना। चाको इम्यूनिटी से अगर हम बच्चों को दे रहे हैं तो उसकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी और उसकी ग्रोथ, उसकी बढ़त अच्छी रहेगी और उसकी दिमागी सेहत के लिए, है ना। तो रोग प्रतिकार क्षमता, शरीर की बढ़त और उनकी क्या बोलते हैं दिमागी सेहत के लिए सबसे बढ़िया कॉम्बिनेशन है। तो चाको इम्यूनिटी में गोपीयूष क्या करता है, है ना, हमारी रोग प्रतिकार क्षमता को मजबूत रखता है। अश्वगंधा हमारी सेहत की सेहत को बढ़िया और हमारी सेहत के विकास, है ना, बढ़ते हुए बच्चों के सेहत के विकास के लिए और बच्चे और जो भी चॉकलेट को खाता है उनकी सेहत के लिए एक सबसे बढ़िया जड़ी बूटी अश्वगंधा। और शंख पुष्पी, है ना, चौको इम्यूनिटी के माध्यम से शंख पुष्पी दिमागी सेहत के लिए, है ना, और हमारे क्या बोलते हैं उसको, बुद्धि क्षमता, बुद्धि क्षमता और होशियारी को बढ़ाने के लिए और कंसंट्रेशन, ध्यान को बढ़ाने के लिए। और इसीलिए चौको इम्यूनिटी जो भारत का एकमात्र चॉकलेट है जो कि इम्यूनिटी, ग्रोथ और इंटेलेक्ट, मतलब रोग प्रतिकार क्षमता, शरीर की बढ़त और हमारी दिमाग की सेहत के लिए सबसे बढ़िया चॉकलेट है चौको इम्यूनिटी। दोस्तों हम लोगों ने इम्यूनिटी को देखा, चौको इम्यूनिटी को देखा। तीसरा प्रोडक्ट स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स। दोस्तों स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स की अगर हम बात करेंगे तो स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स भी 12 साल से Dhanwantari में मौजूद है। दोस्तों मौजूद का मतलब क्या है, 12 साल से मौजूद है मतलब 12 साल से, है ना, दिमागी सेहत के लिए एक जबरदस्त प्रोडक्ट है, जबरदस्त ब्रेन टॉनिक है स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स। तो स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स में क्या क्या है, गोपीयूष है दोस्तों, नागरमोथा, शंखपुष्पी, नीर ब्राह्मी, वाचा, कंटकारी, जटामांसी, ज्योतिष्मती, ये सात प्रकार की जड़ी बूटी और गोपीयूष का एक जबरदस्त मिश्रण है स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स। स्मृति मतलब याददाश्त और याददाश्त को बढ़िया तरीके से रखने के लिए स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स दोस्तों। और एक जबरदस्त ब्रेन टॉनिक है, 12 साल से कई सारे बच्चों को, है ना, अभी एग्जाम्स चालू है दोस्तों, तो एग्जाम्स के समय में अगर स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स हम लोग देखते हैं, देते हैं बच्चों को, तो स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स से क्या क्या फायदा होता है, तो स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स एक जबरदस्त ब्रेन टॉनिक है, दिमागी सेहत के लिए एक जबरदस्त दिमाग का टॉनिक है। और स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स अगर हम देंगे बच्चों को तो उनकी याददाश्त बढ़िया रहेगी, मेमोरी पावर कहते हैं उसको, उनका कंसंट्रेशन मतलब ध्यान अच्छा रहेगा, उनका स्टडिंग स्टैमिना मतलब पढ़ने की क्षमता अच्छी रहेगी, है ना। तो memory power, concentration, studying stamina, है ना, और क्या कहते हैं, memory power, studying stamina, concentration, okay, grasping capacity, grasping capacity मतलब कुछ भी अगर याद करते हैं तो तुरंत समझ लेते हैं, ओके, स्ट्रेस, तान तनाव कम हो जाता है बच्चों में, और बच्चों में शरीर की सेहत, बच्चों की शारीरिक सेहत और दिमागी सेहत के लिए, है ना, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है स्मृतिरिच ग्रैन्यूल। तो स्मृतिरिच ग्रैन्यूल्स एक बच्चों से लेके अस्सी नब्बे सौ साल के वयस्क लोगों तो इसको ले सकते हैं। सिर्फ़ डायबिटीज़ के लोग इसको नहीं ले सकते। स्मृति ग्रैन्यूल्स को डायबिटीज़ के लोग नहीं ले सकते क्योंकि इसमें चीनी है और इसीलिए छोटे बच्चे से लेके वयस्क लोग जिनको डायबिटीज़ नहीं है, ऐसे सभी लोग स्मृति ग्रैन्यूल्स को एक दिमाग के टॉनिक को ले, तरह ले सकते हैं, जिससे कि बच्चे पढ़ते हुए स्कूल में जाते हुए बच्चे या कॉलेज में जाते हुए बच्चों की याददाश्त बढ़ेगी, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, स्टडिंग स्टेमिना बढ़ेगा, क्या कहते हैं, तान तनाव कम हो जाएगा और उनको है उनकी रोग प्रतिकार क्षमता अच्छी रहेगी तो बीमार नहीं पड़ेंगे और उनकी बढ़त, शरीर की बढ़त भी, ग्रोथ भी अच्छी रहेगी। स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स दोस्तों, स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स में अलग अलग जब हम पोषक मतलब जड़ी बूटियों के बारे में बहुत सारा हम लोग बात कर सकते हैं, तो स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स एक एक या दो दो चम्मच सुबह या शाम को एक गिलास है ना ठंड दूध उबाल के ठंडा किया हुआ दूध में हम ले सकते हैं स्मृति रिच ग्रैन्यूल्स। ओके दोस्तों, यस, ओमेगा रिच, तो हमारा फिर से नया प्रोडक्ट कैप्सूल ओमेगा रिच, जो कि पहले हेमसीड ऑयल के साथ था, अभी हेमसीड ऑयल के साथ साथ ऑनियन ऑयल और गार्लिक मतलब आ, का, क्या बोलते हैं, प्याज का तेल और लहसुन का तेल के साथ हम अभी आया है। नया एक जबरदस्त फॉर्मूला है ओमेगा रिच हेमसीड ऑयल और प्याज का ऑयल और लहसुन का ऑयल के साथ साथ। और दोस्तों जब हम बात करते हैं ओमेगा रिच की, तो ओमेगा रिच में जो अभी प्याज का तेल दिया है, ऑनियन ऑयल दिया है, तो ये ऑनियन ऑयल एक जबरदस्त एंटीबैक्टीरियल, सूजन को कम करने वाला और जख्मों को, जख्मों में पस फॉर्मेशन न करने के लिए और बहुत सारे हमारे तो ओमेगा फैटी एसिड अगर बात किया जाए दोस्तों, तो ओमेगा फैटी एसिड्स के बारे में बहुत सारा हम घंटों तक बात कर सकते हैं, लेकिन ओमेगा फैटी एसिड्स एक जबरदस्त प्रोडक्ट इसीलिए है क्योंकि इसके पहले है ना जो भी ओमेगा फैटी एसिड्स हम लोगों को मिलता था वो मछलियों के माध्यम से मिलता था, लेकिन अभी क्या हो गया है, ये जो केमिकल कंपनियाँ हैं, केमिकल फैक्ट्रियाँ हैं, ये उनका जो केमिकल वेस्ट है वो समंदर में डाल रहे हैं और उसकी वजह से ये जो केमिकल वेस्ट मछलियों, समंदर के मछलियों में जा रहा है और मछलियों की, इन्हीं समंदर की मछलियों के माध्यम से जो ओमेगा फैटी एसिड ले, ले मिल रहा था वो अभी विषैला बन गया है, टॉक्सिक बन गया है। और इसीलिए Dhanwantari ने पांच साल पहले ओमेगा रिच जो हेमसीड एक प्राकृतिक बीज के माध्यम से, हेमसीड के माध्यम से ओमेगा फैटी एसिड्स को लाया था और इसीलिए ओमेगा फैटी, ओमेगा रिच जो है एक प्राकृतिक ओमेगा फैटी एसिड है, वेज सोर्स है, है ना।
और ओमेगा फैटी एसिड्स त्वचा की सेहत के लिए, जैसे सोरियासिस में सबसे बढ़िया रिजल्ट है, इम्यूरिच डिटॉक्सिफायर और ओमेगा रिच, इम्यूरिच डिटॉक्सिफायर और ओमेगा रिच का सोरियासिस और किसी भी त्वचा की सेहत के लिए सबसे बढ़िया जबरदस्त रिजल्ट है। और हमारे सूखे हुए बाल, ड्राई हेयर्स, ओके, और जोड़ों में जो सूजन होती है, सूजन को कम करके दर्द को कम करता है ओमेगा रिच। ओमेगा रिच हमारे खून में जो कोलेस्ट्रॉल ज्यादा है उसको कंट्रोल करता है। हमारे दिल की सेहत के लिए सबसे बढ़िया है ओमेगा रिच। और कई महिलाओं की जो महा मा, मासिक माहवारी की जो तकलीफें होती है उनको ठीक करता है। और पैरों के पिछले गोलों के गोलों में जो है ना वेरिकोज वेन्स होता है, है ना, जो नसें फूल जाती हैं, सूजन आ जाती है, काली नीली पड़ जाती है, है ना, ऐसे वेरिकोज वेन्स में भी ओमेगा रिच। तो ओमेगा रिच स्किन प्रॉब्लम में, सोरियासिस में, हमारे बालों की सेहत के लिए, है ना, जोड़ों के दर्द को, जोड़ों के सूजन कम के दर्द को कम कर देता है, खून में जो कोलेस्ट्रॉल उसको कम कर देता है, कंट्रोल कर देता है। और हमारे दिमागी, हमारे दिल की सेहत के लिए, महिलाओं की मासिक वारी पीरियड्स, मेंस्ट्रुअल पीरियड्स की प्रॉब्लम्स के लिए और वेरिकोज वेन्स में ओमेगा रिच एक जबरदस्त प्रोडक्ट है। दोस्तों ओमेगा रिच बहुत बड़ा प्रोडक्ट है, लेकिन हम शॉर्ट में बात कर रहे हैं। ओके, ओमेगा रिच दोस्तों कैप्सूल डिटॉक्सिफाई, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई के बारे में है ना, तैतीस प्रकार की जड़ी बूटियों का एक कॉम्बिनेशन है। और कैप्सूल डिटॉक्सिफाई के साथ साथ हम लोगों ने है ना, ये भी 12 साल से प्रोडक्ट मौजूद है Dhanwantari में, मतलब 12 साल से बहुत सारे अलग अलग स्थितियों में हम लोगों ने रिजल्ट लिया है। कैप्सूल डिटॉक्सिफाई कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कैप्सूल डिटॉक्सिफाई त्वचा की सेहत के लिए, जैसे कि सोरियासिस हो, एक्जिमा हो या डर्मेटाइटिस हो, किसी भी कारण से त्वचा की सूजन या त्वचा में खुजली का जो प्रमाण होता है उसको ठीक करने के लिए, है ना, तो त्वचा की सेहत के लिए कैप्सूल डिटॉक्सिफाई, किडनी में, किडनी के प्रॉब्लम के लिए कैप्सूल डिटॉक्सिफाई, लीवर की स्थितियों में दोस्तों, लीवर की किसी भी बीमारियों में बिल्कुल भी इलाज नहीं है दोस्तों, कैप्सूल इम्यूरिच, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई और प्रोटीन जनरल लीवर की सेहत के लिए सबसे बढ़िया प्रोडक्ट है। और इसीलिए कैप्सूल डिटॉक्सिफाई त्वचा की सेहत, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई किडनी के लिए, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई लीवर की स्थिति, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई फेफड़ों के किसी भी तकलीफ में, किसी भी बीमारी में, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई कैंसर में, कैप्सूल डिटॉक्सिफाई महिलाओं की प्रजनन क्षमता को ठीक, महिलाएं और पुरुषों की प्रजनन क्षमता को नॉर्मल करने के लिए कैप्सूल डिटॉक्सिफाई, महिला के जो मासिक वारी के जो तकलीफें होती हैं, जैसे कि सफेद पानी का बहाव, खून का बहाव कंट्रोल न होना, बच्चेदानी में अंडों में पानी बनना, पीसीओडी, ओके, या पीरियड्स सही तरह के सही हर महीने सही तरीके से पीरियड्स का नहीं आना, तो ये महिलाओं की किसी भी समस्याओं में, महिलाओं या पुरुषों के प्रजनन क्षमता में, त्वचा की समस्याओं में, किडनी की समस्याओं में, लीवर की समस्याएं, फेफड़ों की समस्याएं, कैंसर की समस्याएं, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग तकलीफों में और बीमारियों में कैप्सूल डिटॉक्सिफाई एक जबरदस्त प्रोडक्ट है। इसमें डिटेल से हम बात कर सकते हैं। ओके, तो capsule detoxify, calories D two max, once again मेरा favourite product, number one product. दोस्तों अगर आप मुझे पूछोगे कि सर Dhanwantari में नंबर वन प्रोडक्ट कौन सा है, नंबर दो, दो प्रोडक्ट कौन सा है, नंबर तीन का प्रोडक्ट कौन सा है, तो मेरे हिसाब से Dhanwantari के सारे प्रोडक्ट नंबर वन है, क्योंकि हर प्रोडक्ट का खुद की जगह है दोस्तों, हर प्रोडक्ट की खुद की जगह है। इम्यूनिटी की खुद की जगह है, डिटॉक्सिफाई की खुद की जगह है, कैप्सूल ओमेगा रिच की खुद की जगह है, कैलोरीज डिटोमैक्स की खुद की जगह है, ओके, और प्रोटीन जनरल की खुद की जगह है। इसीलिए हर प्रोडक्ट नंबर वन है। इसी तरह से कैलोरीज डिटोमैक्स भी एक ये नंबर वन प्रोडक्ट है। और कैलोरीज डिटोमैक्स दोस्तों मेरे हिसाब से कैलोरीज डिटोमैक्स भारत में, भारत में एकमात्र ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें कैल्शियम के, कैल्शियम और विटामिन डी टू के साथ साथ है ना विटामिन बी सिक्स भी है, विटामिन बी ट्वेल्व भी है, विटामिन के टू सेवन भी है, folic acid, magnesium, boron, selenium, zinc, chromium, ये सारे पोषक तत्व कैलोरीज डी टू मैक्स में ही मौजूद है। और दोस्तों जैसे कि हमारी समझ ये है कि कैल्शियम और विटामिन डी टू सिर्फ हड्डी और दांतों के लिए जरूरत है, लेकिन मैं आपको बता दूं कैलोरी, कैल्शियम और विटामिन डी टू के साथ साथ ये जो अलग-अलग पोषक तत्व है, vitamin B six, vitamin B twelve, vitamin K two seven, folic acid, ये सारे पोषक तत्व है ना कैलोरीज डी टू मैक्स जो है थायराइड में बहुत बड़ा असरकारक है, है ना। तो कैलोरीज डी टू मैक्स सिर्फ हड्डियों और दांतों के साथ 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 है ना सीमित नहीं है। कैलोरीज डी टू मैक्स हड्डियों और दांतों के साथ साथ थायराइड में सबसे बढ़िया रिजल्ट देता है। कैलोरीज डी टू मैक्स महिलाओं में हड्डियों की कमजोरी के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए है ना। कैलोरीज डी टू मैक्स माहवारी, जो महिलाओं में माहवारी नहीं आती उसको ठीक करने के लिए, calories D two max hormonal imbalance को बैलेंस करने के लिए, कैलोरीज डी टू मैक्स है ना दिल की सेहत के लिए, कैलोरीज डी टू मैक्स जोड़ों के दर्द के लिए बहुत सारे ये इस्तेमाल होता है। तो सबसे ज्यादा अगर कैलोरीज डी टू मैक्स के बारे में बात करेंगे तो calories D two max thyroid, okay, जोड़ों का दर्द, हड्डियों की सेहत, नसों की सेहत, मांसपेशियों की सेहत, महिलाओं की माहवारी मंथली पीरियड्स के प्रॉब्लम में, महिलाओं में हार्मोन इम्बैलेंस के बारे में, इम्बैलेंस के बारे में कैलोरीज डी टू मैक्स महिलाओं की पीसीओडी में दे सकते हैं। कैलोरीज डी टू मैक्स pregnant ladies में हम दे सकते हैं। कैलोरीज डी टू मैक्स मांसपेशियों की तकलीफ, नसों की तकलीफ, जोड़ों का दर्द, ओके, प्रेग्नेंट में दे सकते हैं। और कैलोरीज डी टू मैक्स प्रेग्नेंट महिलाओं में पेट में जो बच्चा बढ़ रहा है उसकी बढ़ोतरी के लिए, ग्रोथ के लिए दे सकते हैं। तो इस तरह से कैलोरीज डी टू मैक्स एक जबरदस्त प्रोडक्ट है जो अलग-अलग स्थितियों में बहुत बढ़िया तरीके से है ना हम लोग है ना दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और जबरदस्त प्रोडक्ट है कैलोरीज डी टू मैक्स।
आर्थोरिच प्लस दोस्तों, आर्थोरिच प्लस एक जबरदस्त प्रोडक्ट, क्यों? क्योंकि एक ऐसा प्रोडक्ट है, है ना, जिसमें कोलेजन टाइप टू, दोस्तों जैसे कि मैंने बोला कि जोड़ों के दर्द में हम लोग को जरूरत किसकी है, कार्टिलेज रीजनरेशन की जरूरत है। और कार्टिलेज रीजनरेशन के लिए आर्थोरिच प्लस में कोलेजन टाइप टू मतलब कार्टिलेज का प्रोटीन, कार्टिलेज को तैयार करने के लिए जो प्रोटीन की जरूरत है वो है कोलेजन टाइप टू, वो इसमें है। और कार्टिलेज को बनाने के लिए जो एक सप्लीमेंट की जरूरत है, पोषक खनिज पोषक तत्वों की जरूरत है, वो है ग्लूकोसामाइन। तो कार्टिलेज के संबंधित प्रोटीन और ग्लूको जो एक सप्लीमेंट ग्लूकोसामाइन, ये दोनों इसमें मौजूद है। और इसीलिए आर्थोरिच प्लस क्या करता है, देखो आर्थोरिच प्लस जोड़ों के बाजू में जो एक ऑयल रहता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, तो साइनोवियल फ्लूइड जो पतला बन जाता है बुढ़ापे उम्र बढ़ने के बाद, उस फ्लूइड को साइनोवियल फ्लूइड नाम के जो तत्वों को है ना, वो फिर से गाढ़ा बना देता है। गाढ़ा बनेगा तो क्या होगा, वो थिक बनेगा तो वो जो घिसाव है वो कम हो जाएगा, और इसीलिए घिसाव कम हो जाएगा, है ना, और इसीलिए दर्द कम हो जाएगा। तो इस तरह से आर्थोरिच प्लस जोड़ों के बाजू में जो फ्लूइड होता है साइनोवियल फ्लूइड, उसको भी गाढ़ा बना देता है। उतना ही नहीं, यही आर्थोरिच प्लस कार्टिलेज को फिर से नया बनाता है, रीजनरेशन ऑफ कार्टिलेज। और यही आर्थोरिच प्लस जोड़ों को पूरी तरह से पहले जैसा सेहतमंद बनाने के लिए फायदेमंद है। और इसीलिए आर्थोरिच प्लस जोड़ों के दर्द के लिए और जोड़ों के बीच में कार्टिलेज उसको बनाने के लिए, जोड़ों के बाजू में जो ऑयल रहता है, साइनोवियल फ्लूइड रहता है, उसको बनाने के लिए एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है। तो दोस्तों ये इस तरह से आर्थोरिच प्लस, आर्थोरिच ऑयल है ना, जैसे कि हम लोग है ना कहीं पे भी अगर दर्द होता है तो कपड़े में है ना, कपड़े को गर्म करके तवे पे गर्म करके उससे सेकते हैं। इसी तरह से आर्थोरिच पेन रिलीफ ऑयल और पत्रपुटली चूर्ण भी है। तो इस पत्रपुटली चूर्ण में है ना, ये इस तेल को लगा के और इस पत्र पोटली को गर्म करके अगर सेकेंगे तो दर्द में बहुत बढ़िया आराम मिल सकता है। और इस तरह से आर्थोरिच ऑयल और आर्थोरिच पत्र पोटली और आर्थोरिच ऑयल है ना, कई लोगों को ऊपर से ऊपरी सतह पे ऑयल, दर्द निवारक ऑयल तेल लगाने से बहुत सारा आराम मिलता है। इस तरह से आर्थोरिच ऑयल जो है जोड़ों के दर्द को कम करने के लिए ऊपरी सतह से लगाने के लिए सबसे बढ़िया आर्थोरिच ऑयल है। कार्निकोटेन दोस्तों, कार्निकोटेन भी है ना एक जबरदस्त पोषक तत्व है। कार्निकोटेन में कोएंजाइम क्यूटेन मतलब कोक्यूटेन, एल कार्निटिन, एस्टाजेंथिन, ये तीनों पोषक तत्व है। और कार्निकोटेन को है ना दिल की सेहत को फिर से सेहतमंद बनाने के लिए, ओके, मांसपेशियों की सेहत के लिए, नसों की सेहत के लिए, दिमाग को, दिमाग की सेहत को मजबूत बनाने के लिए, आंखों की सेहत के लिए और पुरुषों में जो सेक्सुअल प्रजनन क्षमता की, पुरुषों की प्रजनन क्षमता, क्षमता को कम, क्षमता की कमजोरी को हटाने के लिए कार्निकोटेन एक जबरदस्त प्रोडक्ट है।
रेस्पिरिच पाउडर दोस्तों, रेस्पिरिच पाउडर में कंटकारी, अर्जुना, स्टार्च है ना, और पुनर्नवा, तुलसी, काड़ी, कड़ी पत्ता है ना, करेपाक है वो है उसमें। और रेस्पिरिच पाउडर फेफड़ों की समस्याओं में जैसे कि सर्दी, खांसी है ना, और गले में खराश है ना, और जो भी सांसों के संबंधित एलर्जी है, सांसों के संबंधित इंफेक्शन है, इसमें रेस्पिरिच पाउडर एक जबरदस्त प्रोडक्ट है दोस्तों। रेस्पिरिच पाउडर के साथ साथ रेस्पिरिच कैप्सूल भी है, जो कि सांसों के संबंधित जो भी प्रक्रिया प्रॉब्लम है उसमें रेस्पिरिच कैप्सूल और पाउडर फायदेमंद है। लिथोरिच पाउडर किडनी स्टोन्स में दोस्तों, लिथोरिच पाउडर और लिथोरिच कैप्सूल दोनों है। तो क्या किडनी स्टोन्स के तकलीफ में लिथोरिच पाउडर है ना, किडनी स्टोन्स में सबसे बढ़िया है दोस्तों। किडनी स्टोन्स में जब हम बात करते हैं तो मैंने ये देखा है कि किडनी स्टोन्स के लिए सबसे ज्यादा कारण है पानी की कमी। लोग जो है पानी कम पीते हैं और पानी की कमी की वजह से भी, और किडनी के स्टोन से लिए बहुत सारे अलग-अलग कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे पहला महत्वपूर्ण कारण है लोग पानी पीना भूल जाते हैं। कम से कम तीन से और ज्यादा से ज्यादा पांच लीटर का पानी पीना चाहिए। और इसीलिए किडनी में इम्यूरिस डिटॉक्सिफाई और लिथोरिच पाउडर के साथ साथ अगर तीन से पांच लीटर पानी लिया जाता है तो किडनी स्टोन्स में सबसे बढ़िया असरकारक है लिथोरिच पाउडर। दोस्तों न्यूरारिच, न्यूरारिच में सबसे बढ़िया जो तत्व है वो है रसराज रस, ओके। और रसराज रस के साथ ताप्या दिलोहा, बाकोपा मनरी, जटामांसी, टिनोस्पोरा कालिया, ये अलग अलग तरीके के जड़ी बूटियां इसमें मौजूद है। और नसों के संबंधित जो भी तकलीफ है, नसों के संबंधित जो भी तकलीफ है न्यूरारिच उसके लिए सबसे बढ़िया है। तो नसों की तकलीफ के संबंधित पैरालिसिस हो, दिमागी स्ट्रोक हो, है ना, आ, क्या कहते हैं उसको, आंखों की रोशनी, न्यूरोपैथी, न्यूरा रेटिनोपैथी हो, ओके, पैरों के तलवों में न्यूरोपैथी हो, वेरिकोज वेन्स हो, ब्लड प्रेशर में, तो न्यूरारिच नसों के संबंधित चाहे फिट्स हो, चाहे स्ट्रोक हो, नसों के संबंधित या न्यूरोपैथी है ना, पैरों के तलवों में और रीढ़ की हड्डी के बीच में से जो नसें जाती है उनके लिए, तो नसों के संबंधित कोई भी प्रॉब्लम के लिए न्यूरारिच एक जबरदस्त प्रोडक्ट है। कैप्सूल सीसीआर दोस्तों, इसके लिए मैंने अलग से अभी पीपीटी तैयार की है और ये कैंसर के लिए, कैंसर में एक सपोर्टिव प्रोडक्ट है, है ना। और इसमें अश्वगंधा है, इसमें आंवला है, इसमें ग्रीन टी है और इसमें विंका रोजिया, मतलब सहा सदाबहार करके एक जड़ी बूटी जड़ी बूटी होती है। ये चार प्रकार के जड़ी बूटियों का मिश्रण है कैप्सूल सीसीआर, कैप्सूल सीसीआर, और ये कैंसर में का कैंसर में इसका उपयोग किया जाता है। तो कैंसर में बाकी इम्यूरिच डिटॉक्सिफाई ग्रीन टी टैबलेट के साथ साथ प्रोटीरिच के साथ साथ कैप्सूल सीसीआर कैंसर में देंगे तो कैंसर की स्थितियों में बहुत सारा फायदा हो सकता है।
दोस्तों फाइटोग्रा किसी भी शादीशुदा जोड़ों में मर्दों की कमजोरी की वजह से अगर बच्चे नहीं हो रहे हैं तो वहाँ पे फाइटोग्रा एक जबरदस्त प्रोडक्ट है। मर्दों में है ना, मर्दों का जो हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन उसको बढ़ाता है। दोस्तों टेस्टोस्टेरोन बढ़ गया तो sperm health, sperm count, sperm motility और स्पर्म की सेहत, है ना, बहुत सारे फायदा। तो शादीशुदा जोड़ों में मर्दों की कमजोरी की वजह से अगर बच्चे नहीं हो रहे हैं तो ऐसे मर्दों की कमजोरी में, है ना, मर्दों की सेक्सुअल हेल्थ के लिए, सेक्सुअल सेहत के लिए फाइटोग्रा एक जबरदस्त प्रोडक्ट है। ओके, ग्रीन रिच कैप्सूल दोस्तों, ग्रीन रिच कैप्सूल में ग्रीन टी के साथ साथ पिपली, है ना, garcinia cambogia, green coffee extract है। ओके, और ग्रीन टी एक जबरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है। Green green rich sorry green rich जो है एक जबरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है। ग्रीन रिच वजन कंट्रोल कम करने के लिए, ग्रीन रिच जो इसमें खून में जो चर्बी होती है उसको कम करने के लिए, ग्रीन रिच डायबिटीज के शुगर, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए, और ग्रीन रिच जो है जो दिमागी नसों का डैमेज है, दिमागी नसों सॉरी जो नसों का घिसाव है, नसों की कमजोरी है, उसको ठीक करने के लिए, है ना, त्वचा की सेहत के लिए ग्रीन रिच, और कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए। और इसीलिए ग्रीन रिच एक antioxidant, green tea green rich वजन वजन को कंट्रोल करने के लिए, ग्रीन रिच खून में जो चर्बी है, कोलेस्ट्रॉल है, उसको कंट्रोल करने के लिए, ब्लड शुगर डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए, नसों के डैमेज को रिपेयर करने के लिए, त्वचा की त्वचा रोगों के लिए ग्रीन रिच, और साइड इफेक्ट है ना, कैंसर में कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए ग्रीन रिच कैप्सूल सबसे बढ़िया है। ग्रीन टी टैबलेट भारत का सबसे बढ़िया है ना डिसॉल्विंग टेक्नोलॉजी। ओके, तो दोस्तों इस प्रोडक्ट के साथ साथ है ना हम लोग आज का ये जो सेशन है, वैसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स है है ना सेहत में, तो आज का सेशन है ना ग्रीन टी के साथ हम खत्म करते हैं। तो ग्रीन टी एक जबरदस्त टेक्नोलॉजी है है ना, घुलने वाली टेक्नोलॉजी। इस ये हम लोगों ने देखा है कि ये गर्म पानी ने कितने जबरदस्त तरीके से घुलता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, ग्रीन टी टैबलेट में जो ये जो मिश्रण है जड़ी बूटियों का एक जबरदस्त मिश्रण है, और ग्रीन टी के साथ साथ इसमें द्राक्ष के बीज है, ग्रेपसीड, हम इसमें है दालचीनी, तुलसी, नींबू और हल्दी और अदरक और काला नमक। और इसीलिए ग्रीन टी टैबलेट एक जबरदस्त घुलने वाला technology, dissolving technology, weight management के लिए, वजन को कंट्रोल करने के लिए, हमारे दिमागी सेहत के लिए और हमारे शरीर में जो मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया, चयापचय की प्रक्रिया है उसको बढ़ाने के लिए, है ना, हमारे शरीर में ताकत बढ़ाने के लिए और हमारी दिल की सेहत, त्वचा की सेहत, डायबिटीज, जोड़ों का, जोड़ों की सेहत के लिए एक जबरदस्त प्रोडक्ट है क्या, टैबलेट ग्रीन टी। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे ये आज का जो, अ, Dhanwantari का सेवन स्टार में जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स है, है ना, यहाँ पे ये सेशन को मैं खत्म करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को।